हेलो दोस्तों आज की इस वीडियो में जो हमारा कोश्चन है उपनियास की परिभासा देते हुए उपनियास के तत्वों की समिक्सा कीजिए तो दोस्तों यह जो है आपका दोज़तेईस का जो कोश्चन पेपर है खंड कौ का दूसरा कोश्चन है तो यह 90 मार्क्स का कोश्चन है तो यह आपके एकजाम में दोबारे से रिपीट हो सकता है तो कोशिस कीजिएगा कि जो आंसर में आप लोगों को बताऊं उसको ध्यान पूर्वक आप लोग सुने तो चलिए आंसर में हम लिखेंगे कि उपनियास एक लंबी कल्पनासील कता है जो अधिकांस्त व्यक्तियों की जीवनी, समाजिक परिवर्तन और विभिन घटनाओं को सामहिक रूप से प्रस्तुत करती है उपनियास की पर्मुक विसेशता हैं, इसमें कल्पना, सार्थकता, चरित्र विकास और समझदारी का अभियास होता है उपनियास में रचनात्मुता, अभिव्यक्ति और साहितिक सौंदर्य का मेल होता है जो पाठकों को समरिद्धी और मनुरंजन प्रदान करता है फिर इसमें हमारी heading हो जाएगी, plot कहानी का करमबद विकास, यह main heading होगी इसमें हम फिर्ष्ट heading डालेंगे, कहानी की रचना इसमें हम लिखेंगे कि उपनियास में एक विसेश कहानी रचना होती है जिसमें संगटन और उत्तरदाता का इस first निरूपन होता है फिर second heading डालेंगे, main heading होगी, चरित्र, किसी भी कहानी में हस्ती या ब्यक्ती तो इसमें हम first heading डालेंगे, चरित्र विकास इसमें हम लिखेंगे, उपनियास में परमुक चरित्रों का विस्तार पूर्ण विकास होता है जो कहानी के गती और संदेश में मदद करता है विभिन चित्रन के माध्यम से पाठकों को अन्य जगों में ले जाता है फिर next heading हो जाएगी four, ये main heading होगी समय, कहानी का समय तो इसमें हम लिखेंगे heading काल गुडन तो इसमें हम लिखेंगे कि उपनिवास का समय सीमित नहीं होता और विभिन कालों में घटित हो शकता है फिर next heading हो जाएगी साहितिक संदरिय भासा और सेली heading होगी main इसमें हम heading डालेंगे रचनात्मक भासा और लिखेंगे कि उपनिवास में भासा का उचिस्तर का उपयोग होता है जो पाठकों को आकरसित करता है फिर next heading हो जाएगी संदेश कहानी से निकलने वाला सार ये heading होगी फिर इसमें हम heading डालेंगे गहरा संदेश और इसमें हम लिखेंगे कि उपनिवास में एक गहरा संदेश होता है जो जीवन और समात के मुद्दूं पर चिंतन करने के लिए प्रेरित करता है फिर इसी में हम आगे लिखेंगे कि उपनिवास के इन तत्मों का संगम साहित एक आनन्द और आलोचना के लिए एक समरिद्धी और उतकुष्टता का स्रोत परदान करता है तो दोस्तों ये था इस question का answer अगर आप लोगों कोई वीडियो helpful लगी हो तो वीडियो को like और channel को subscribe कर लीजिएगा साथ ही में मैंने आप लोगों के लिए एक WhatsApp group बनाया हुआ है उसका जो link है वो इस वीडियो की discussion box में दिया हुआ है तो आप लोग क्लिक करके join कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों मिलते हैं आपको हमारी next वीडियो में तब तक के लिए bye bye and have a good day